फिरुजबाद में सट्टे कारुबाईयों के खौसले हैं बुलन नहीं है पुलिस का खौफ फुले आम काउंटर सजा कर लिखा जा रहा है सट्टा दरसल कई बार सट्टे बाजों पर पुलिस ने कारेवाही की लेकिन इस्तिती वही की वही है थाना दक्षिन की रेलवे चौकी के मोहला कोटला में खाली मैदान के समीब बने खंडर के अंदर बने कमरे में सट्टे बाज इतने बेखौफ होकर सट्टा लिख रहे हैं कि जैसे यह कोई लीगल व्यापार हो देख सकते हैं इन वीडियो को कि किस तरह सट्टा माफिया हाथों में कलम लेकर डायरी पर सट्टे के नंबर लिख रहे हैं और वहाँ लोग नंबर लिखवाने बराबर आ रहे हैं इस सट्टे के कारोबार को चलाने वाले का नाम अकरम बताया जा रहा है लेकिन इस सट्टे के कारोबार के पीछे खाली अक्रम नाम का विक्ती ही नहीं क्योंकि यह सट्टा कारोबार कई थाने शेत्रों में कई समय से चल रहा है जिनकी वारल वीडियो पहले भी हमारे दोरा दिखाई गई है तो आप समझ सकते हैं कि इस फिरुजबार शेहर में कोई ऐसा सट्टा माफिया भी है जो खुद सामने ना आकर जगे जगे अपना ये गोरखगंदा चला रहा है लेकिन सवाल यह उड़ता है कि अब तक पुलिस की नजर उस पर क्यों नहीं पड़ी और इस गोरखगंदे पर पुलिस ने आज तक क्यों लगाम नहीं लगाई ब्यूरो रिपोर्ट फिरुजबार